अब तक आपको पता है कि DU B.Ed. 2023 का पेपर CUET से होगा। किसी को भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, फॉर्म का कोड, पेपर का code, pedagogy subject, subject category वगैरह ले, को लेकर कोई भी डाउट हो, चैनल के प्लेलिस्ट में जाना है। CUET DU B.Ed. 2023 वाला प्लेलिस्ट दे रखा होगा। वन स्टॉप डेस्टिनेशन है DU B.Ed के सभी डाउट क्वेरीज अपडेट के लिए। Delhi Bytes oldest and most trusted platform है इस फील्ड में, लास्ट फाइव टू सेवन ईयर से काम कर रहा है। तो सभी resource material, authentic update, news query resolve करते हुए आपको इस प्लेलिस्ट में देखने के लिए मिलेंगे। जो कैंडिडेट Delhi Bytes से प्रिपरेशन क्लासेस वगैरह ज्वाइन करना चाहते हैं, ये मेंबरशिप वाला लेक्चर भी दे रखा है। Go through this lecture as well, शुरू से अंत तक जब आप पूरा देख लोगे तो Delhi Bytes से प्रिपरेशन क्लासेस, मॉक टेस्ट वगैरह कैसे एक्सेस करना, वो बातें आपको समझ में आ जाएंगी। ध्यान दीजिएगा, इस लेक्चर में हम COQP05 language pedagogy का सिलेबस कवर कर रहे हैं। अगर आप में से कोई ऐसा है जिसको ये आइडिया नहीं कि उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, तो वो चैनल के प्लेलिस्ट में जाए, पहले तो वो ये समझे कि वो किस सब्जेक्ट से फॉर्म फिल करेगा। और दिल्ली यूनिवर्सिटी में जिस जिस सब्जेक्ट से आप फॉर्म फिल कर रहे हो, जो जो पेडागॉजी सब्जेक्ट है, सबके लिए अलग अलग पेपर आएगा। तो आप देख लो कि आप कौन से सब्जेक्ट से भर रहे हो, तो आप कौन से अम्ब्रेला के नीचे आओगे, कौन सा Paper Code के अंडर आओगे, तो आप केवल वो वाला सिलेबस देखना। यहाँ पर हम लैंग्वेज वाले सिलेबस के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं और दिल्ली यूनिवर्सिटी में मेजर जो सब्जेक्ट कैटेगरीज डिवाइडेड होते हैं वो language science, mathematics, social science, commerce, Punjabi, Urdu, home science के हिसाब से डिवाइडेड है। मेजर बात यहाँ पर यह है कि देखो, सब्जेक्ट का डिवीजन चाहे जो हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी का अब एडमिशन CUET के थ्रू होगा। तो CUET का जब आप फॉर्म फिल करोगे तो वहां पर होगा क्या कि CUET आपको अलग अलग Paper Code देता है, ठीक है। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी का लैंग्वेज से बीएड पेडागॉजी में एलिजिबल होने के लिए ये जरूरी है कि आप CUET का Paper Code COQP05 वाला पेपर दो। जब आप COQP05 वाला पेपर दोगे तो आप लैंग्वेज पेडागॉजी से एलिजिबल हो जाओगे। और ध्यान दीजिएगा, लैंग्वेज ये पेरेंट पेडागॉजी है, उसके अंदर अलग अलग टीचिंग सब्जेक्ट है, English, Hindi और Sanskrit. अब यहां पर तुम्हारा सब्जेक्ट चाहे जो हो, ध्यान देना, बात बहुत ध्यान से सुनना, यहां पर तुम्हारा सब्जेक्ट चाहे जो हो, या तो तुम English से हो, Hindi से हो, Sanskrit से हो, जिस भी सब्जेक्ट से हो, तुम्हारा Paper Code COQP05 ही रहेगा। ये बात मैं क्यों एम्फेसिस दे रहा हूं, क्योंकि देखो तीनों लैंग्वेज वाले, English, Hindi, Sanskrit वाले जब COQP05 वाला ही Paper Code देंगे तो ये कॉमन सेंस वाली बात है ना कि जब तुम COQP5 वाला पेपर अटेम्प्ट करोगे तो उसमें English का भी क्वेश्चन रहेगा, Hindi का भी क्वेश्चन रहेगा, Sanskrit का भी क्वेश्चन रहेगा, चाहे तुमने उसको पढ़ा हो या ना पढ़ा हो। और पेपर स्ट्रक्चर कैसा था लास्ट ईयर, उस बात को समझने के लिए जो तरीका मैं आपको बता रहा हूं उसको आप ऑप्ट कर सकते हो। देखो क्या है, CUET से एग्जाम सबसे पहले लास्ट ईयर 2022 में BHU का हुआ। तो जब 2022 में BHU ने CUET से एग्जाम लिया तो उसका पेपर कंडक्ट हो गया ऑनलाइन मोड में। अब दिल्ली यूनिवर्सिटी क्या है ना, ये 2023 से जो है CUET के थ्रू अपना एडमिशन लेगा, लेकिन जो पेपर कोड BHU फॉलो करता है, जिस पेपर कोड से BHU एडमिशन लेता है, सेम पेपर कोड से COQP05 से दिल्ली यूनिवर्सिटी भी एडमिशन लेगा। तो ये जो मैं आपको बेसिकली दिखाना और समझाना चाह रहा हूँ ये कि कैसे जो, अ, BHU का पेपर हुआ था लास्ट ईयर, जो सेम पेपर कोड का है, जहां पर सेम पेपर स्ट्रक्चर फॉलो होगा, उसको हम कैसे एक्सेस करें। गूगल पर Delhi Bytes सर्च करना, सबसे टॉप पर होम कोर्सेज मॉक टेस्ट आएगा, आप मॉक टेस्ट पर क्लिक करो। यहाँ आना, आप देखोगे मॉक टेस्ट में आपको दिख जाएगा COQP05 B.Ed language, इस पे आप क्लिक करो, स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करो। यहाँ देखो ये जो पहला वाला मॉक है ना, ये सबके लिए फ्री है। तो ये COQP05 B.Ed language PYQ previous year question paper 2022 जो दे रखा है, लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी का एग्जाम तो 2022 में CUET के थ्रू हुआ नहीं था, उस समय तो केवल BHU का हुआ था। दो BHU भी सेम COQP05 वाले पेपर कोड से एडमिशन ले रहा है। तो ये वाला जो मॉक है ना, बेसिकली 2022 में जो BHU का पेपर हुआ था लैंग्वेज पेडागॉजी का, जो सेम पेपर स्ट्रक्चर इस साल फॉलो होगा एडमिशन प्रोसीजर में, उसको फ्री ऑफ कॉस्ट सभी कैंडिडेट्स को अवेलेबल करा दिया गया है। आपको वेबसाइट पर जाना है और उन सभी मॉक टेस्ट को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं same to same online mode में, जहां पर एक एक क्वेश्चन जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आप अपना परफॉर्मेंस इवैल्यूएट कर सकते हो। उस पेपर को जब आप सॉल्व करोगे तो वहां नोटिस करोगे 25 क्वेश्चन English का है, 25 क्वेश्चन Hindi का है, 25 क्वेश्चन Sanskrit का है, और जितने कैंडिडेट लैंग्वेज वाले हैं सबको सारा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। ऐसा नहीं है कि तुम Sanskrit का अटेम्प्ट नहीं करोगे, Sanskrit नहीं पढ़ रखे हो तो Hindi नहीं पढ़ रखे तो Hindi का नहीं अटेम्प्ट करोगे। लैंग्वेज का सेक्शन है, मतलब कि तुमको English, Hindi, Sanskrit तीनों के क्वेश्चन करने हैं। इसके बाद भी कोई डाउट, क्वेरी या इशू रह जाए तो आप मेरे से Instagram पर जुड़ सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर ये यूजर आईडी आप Instagram पर सर्च करो। यहाँ पर हम COQP05 B.Ed language के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं, जिसमें majorly English, Hindi, Sanskrit subject cover हो रहा है। क्वेश्चन पेपर में टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे, जहां पर Part A सबके लिए कॉमन रहेगा, जिसमें questions consisting of Hindi, English language comprehension, verbal ability, general awareness, mathematical quantitative ability and analytical skills, ये सब आपसे पूछेगा। और जो 75 डोमेन स्पेसिफिक क्वेश्चन होंगे, बेसिकली इसमें Teaching Aptitude, English, Hindi और Sanskrit के लैंग्वेज के बेसिक क्वेश्चंस कवर होते हैं। हैं। देखो Part A में जैसे मैंने बोला कि आपसे 25 क्वेश्चन पूछेगा, तो Part A को इन्होंने तीन चार अलग अलग सेक्शन में डिवाइड कर रखा है। तो Part A में होगा क्या, टोटल 25 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें जो पहला 10 क्वेश्चन रहेगा या तो वो आप English में अटेम्प्ट करोगे या तो वो आप Hindi में अटेम्प्ट करोगे, जिस भी भाषा में आप कंफर्टेबल हो। तो 25 क्वेश्चन में पहला 10 क्वेश्चन केवल और केवल लैंग्वेज का रहेगा, या तो आप 10 नंबर का या 10 क्वेश्चन आप English कर लो या तो आप Hindi कर लो, दोनों नहीं करना है आपको। करंट अफेयर के 5 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें स्टैटिक जीके वगैरह का पोर्शन भी इंक्लूडेड रहेगा। रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी से 5 क्वेश्चन आएंगे, मैथ से और उसमें कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन मिक्स कह लो, टोटल पाँच क्वेश्चन आएँगे। टोटल Part A में आपको 25 क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। Part B में 25 क्वेश्चन Sanskrit के आएँगे, 25 क्वेश्चन English के आएँगे, 25 क्वेश्चन Hindi के आएँगे। यहाँ पर ध्यान ये देना है कि मैंने एक बीच में लिख रखा है 12 Teaching Aptitude. एक्चुअली है क्या ना, ये लोग करते क्या है, जो लैंग्वेज वाला सेक्शन है ना, इसमें ऐसा नहीं कि तुमसे केवल English पूछेंगे। Teaching Aptitude के क्वेश्चंस को वो English लैंग्वेज में आपसे पूछ लेते हैं। Teaching Aptitude का क्वेश्चन रहेगा, बस वो English में लिखा रहेगा। तो 10 से 12 आपको Teaching Aptitude के ही क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएँगे English में और Hindi में। तो टोटल मिला के English और Hindi का दोनों लगभग 10 से 12 क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा, जो Teaching Aptitude का है, शिक्षण अभिरुचि का है, लेकिन बस English और Hindi भाषा में पूछा रहता है। किसी को ऐसा है कि नहीं सर लेकिन Sanskrit तो मैंने पढ़ा नहीं है, हमको तो आइडिया नहीं, हम कैसे करेंगे। देखो तुम बस पेपर अभी तक देखे नहीं हो इसलिए डर रहे हो। तुम जाओ जाके वेबसाइट पर पेपर दे के आओ, तुम ये देखोगे कि ये 25 जो Sanskrit के क्वेश्चन, अगर तुमको थोड़ी भी ढंग की Hindi आती है तो इस 25 Sanskrit के क्वेश्चन में बिना पढ़े भी तुम 15 से 20 क्वेश्चन आराम से खींच ले जाओगे बिना किसी दिक्कत के। थोड़ी सी भी तुम्हारी Hindi अच्छी है, बहुत बेसिक Sanskrit वो लोग पूछते हैं। Teaching Aptitude के एरिया में nature of teaching, objective of teaching, Bloom's taxonomy, level of teaching, characteristics of teaching, teaching learning relationship, teacher learning relation, factors affecting learning, role of teacher, qualities of an effective teaching, methods of teaching, teaching aids, type of education, evaluation method, micro teaching, स्वयं, स्वयं प्रभा, मूक, inclusive education, progressive education, ये सब Teaching Aptitude के कुछ मेजर टॉपिक्स हैं जहां से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। English जहां पर 25 क्वेश्चन आपसे आएगा, synonym, antonym, paragraph, passage, choosing the appropriate filler, common errors, spotting errors, choosing the correct and incorrect sentence, rearrangement of jumbled parts, idioms and phrases, active and passive voice, direct and indirect speech, speech, spelling test, etcetera. ये मेजर एरिया होंगे। एक दो टॉपिक कुछ ऊपर नीचे हो सकता है इसमें, लेकिन ये जो मेजर एरियाज आपको पढ़ने हैं ये आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। Hindi टॉपिक में Hindi वर्णमाला, वर्तनी, संधि, समास, तत्सम, तद्भव, देशज, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, लिंग, वचन, उपसर्ग, प्रत्यय, वाक्य रचना, विलोम, पर्यायवाची, अनेक शब्दों के एक शब्द, मुहावरे, Hindi भाषा से रिलेटेड कुछ एक दो क्वेश्चन और कुछ एक दो बुक्स एंड ऑथर के Hindi के दो दो क्वेश्चन पूछ सकता है। लेकिन ओवरऑल जो मेजर आपको सिलेबस सामने दिख रहा है यही वो फॉलो होना वाला है। मेजर सिलेबस का आउटलाइन यही है। The same goes for Sanskrit. Sanskrit को लेकर ध्यान दो, वेद, वेदांगम, वेदांग, Sanskrit साहित्यम, छंद, अलंकार, वर्णमाला, संज्ञा, संधि, समास, प्रत्यय, शब्द रूप, पुराण, महाकाव्य, देशज, विशेष, रचनाकाल, प्रसिद्ध Sanskrit लेख, कवि परिचय, कारक, भाषणम, वाच्य, धातु रूप, ये मेजर Sanskrit के एरियाज हैं। अब इसमें तुम क्या है ना, अगर तुमको थोड़ी भी Hindi अच्छी आती है ना तो इजीली तुम 15 से 20 क्वेश्चन आराम से इसमें कर पाओगे। Sanskrit बिल्कुल कुछ वैसा नहीं है कि एकदम तुमको लगे Sanskrit दे दिया, क्या रॉकेट साइंस पूछ दिया है। ये बस अगर आप सडनली Sanskrit नहीं पढ़े हो तो, तो आपको मानसिक प्रेशर महसूस होगा, अदरवाइज ऐसा कुछ इसमें क्वेश्चन में नहीं है। Delhi Bytes की सभी फैकल्टीज ने इसको ट्राई टेस्ट करके ये बात आपसे कह रहे हैं कि 15 से 20 आप इजीली कर पाओगे। Delhi Bytes की वेबसाइट पर जाओगे जहां आप मॉक टेस्ट प्रैक्टिस कर रहे हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वाला, वहां पर भी आप जो बाकी के मॉक है प्रैक्टिस करोगे तो सब में देखोगे कि Sanskrit का भी 25 क्वेश्चन हम लोगों ने डाल रखा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट में भी नीचे पिंड है Teacher Education Resource करके एक टेलीग्राम ग्रुप होगा, do join it. Delhi Bytes के टीचर एजुकेशन को फील्ड को लेकर बहुत सारे वेबिनार मीट, फ्यूचर में बहुत सारे सेमिनार्स भी होंगे जिनका सभी अपडेट कब कहाँ कैसे क्या होगा, और टीचिंग के फील्ड में करियर और जॉब एस्पेक्ट को सारा डिटेल आपको Teacher Education Resource वाले टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा। और
मतलब सीटेट मतलब।
बाकी मार्किंग स्कीम देख लेते हैं। पेपर में टोटल 100 क्वेश्चन आएगा, ठीक है, 100 क्वेश्चंस आएंगे, 2 आवर का पेपर होगा, एक क्वेश्चन 4 नंबर का होगा और कुछ भी आप गलत करोगे तो सही में से एक नंबर कट जाएगा, यानी कि निगेटिव मार्किंग भी है पेपर में, 1/4 मार्क्स कट जाएंगे, 1/4 निगेटिव हो जाएगा अगर किसी भी क्वेश्चन को आप गलत करते हो तो। टोटल पेपर में 100 क्वेश्चन आएंगे, 2 आवर का पेपर होगा। चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, CUET DU B.Ed 2023 वाला प्लेलिस्ट होगा, ये वाला लेक्चर देख लीजिएगा, मेंबरशिप प्रिपरेशन क्लासेस डिटेल। जो भी कैंडिडेट Delhi Bytes पर, अ, मॉक टेस्ट या फिर, अ, प्रिपरेशन क्लासेस वगैरह ज्वाइन करना चाहते हैं वो इस लेक्चर को देख सकते हैं। और ध्यान दीजिएगा, Delhi Bytes से क्लासेस में बहुत लिमिटेड सीट रहती है, तो जितना नंबर ऑफ लिमिटेड सीट बताया गया एक बार भर गया तो तुम डबल पेमेंट भी करोगे तो नहीं का मतलब होता है कि नहीं, नहीं ऐड किया जाएगा। तो ये मेंबरशिप वाला लेक्चर पूरा देखने के बाद जो भी टर्म्स कंडीशन दिया गया उसको लाइन बाय लाइन फॉलो करिए, तभी Delhi Bytes का रिसोर्स मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जाएगा। Otherwise we are totally okay कि हम आपको आपके टर्म्स में प्रोवाइड नहीं करेंगे। अगर आप Delhi Bytes के जो गाइडलाइंस है नहीं फॉलो करोगे तो आप मत लीजिए, ठीक है। ये एकदम क्लैरिटी रखिए, पूरा लेक्चर शुरू से अंत तक देखिए, जो प्रोसीजर बताया गया उसको फॉलो करिए। Resource material best possible guidance के हिसाब से, बेस्ट पॉसिबल असिस्टेंस के हिसाब से आपको अवेलेबल कराया जाएगा। बाकी ये code D U B A two triple nine लिख करके आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर देना, 24 टू 48 आवर्स का वेट करिएगा। पेमेंट करने के बाद 24 टू 48 आवर्स का वेट करिएगा पेमेंट सेटलमेंट को। COQP05 से लेकर जो भी B.Ed के रिसोर्स मटेरियल होंगे अर्लीस्ट पॉसिबल आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। Delhi Bytes सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। Do subscribe Delhi Bytes, stay tuned, stay updated, do comment reviews and God bless you all.